जो भी मेरे वाइभ वीडियो देख रहे हैं आज एक किसमबाड देड़ हे नगर लिकम चुनाओ के आज पर नाम गोशेफार ये हमारे उमिद्वार स्री विजेश्वट्यागी जी हमारे लिगंजीश्वत्यागी जी वार 63 के उमिदवारे जिनका चनावची नतराजू आज परणाम गोशित हुए जहां पर मदगरना हुई हम वहां मदगरना स्थल्पर सभी मौजूद थे एक एजेंट भी और हमारी उमिदवार भी जब वार 63 के बूट संक्या 695 में से मदगरना हमारे सामने हुई हमने हुआ आगे परणाम देखें तो हमसे बड़े असंतुष्ट हुए हमारी असंतुष्ट तरिका जो सबसे बड़ा मुद्दा है मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि वार्प परिशेट के 645 बूट पर जो कि यहां की मदगरना की जो संक्या है प्यरसों कुछ की संक्या है उसमें स लिए उमिदवार के घर की जो बोट हैं 14 जो संबन दिंधि उनकी वोट में लागा बड़ा सोड़ी जिस में से मात्र चार वोट हमारी उमिदवार को मिली है सिर्फ चोटा सा जवाब जामना चाहता हूं कि क्या हमारे उमिदवार के घर वालों निग्वीं दूने वोट नह आपने बोत दी है जो वोट दी है है आप ठासको को बोर जो टी है पुरे परिवार को टी कर दूख़ उसकी है मेरी के खुट वाय की है शोट गई की मम्मी की पापी कोई भोर नहीं दिखाए दिए मार्च चारबर मदिन माली है अब आगे भी मैंने भाईों से मिलवाना चाहा हूँगा हमारे और भाई जिन्हों ने पुरे तन्बंधन से मेहनत करिये इस चुनाओं में वार्ड नंबर 63 से वोट नंबर 695 के मत दाता है इनका परिवर्ड के मत दाता है अपना वो तीन वोटे कहां गई यह हमने तराजू को दी है मैं इस बात को चैलेंज कर सकता हूँ सुप्रीम कोर्ट में भी जिस तरीके से करवाना चाहें करवा सकते हैं हमारे बीजेपी की गड़बड है सारी बीजेपी वालों ने सारी हंदले बाजी करी है हमारी सारी वोटे गय गई है मेरी वोट कहां गई मुझे बताया जाए मुझे अधिकार है इस चीज का पूछने का कि आखिर हमारे वार्ड 63 के जो केटू ब्लॉक है उसमें चार बोट कैसे शो कर सकती है जबकि 9 बोट मेरी अपनी है मेरे खुद की घर की है मैं उसको चैलेंज कर सकता हूँ और म मैं जाँगा और मैं इस चीज को चैलेंज करता हूँ मुझे बताया जाए कि मेरी नो की नो वोट तहां गई मैं इस चीज को दुवारा से उठाता हूँ पीब में घडब्र हुई है यहां पे सारी वोटे जो गई है वो बीजेपु को गई है वो गलिख तरीके से गई है मैं इसको चैलेंज करता हूँ दुबारे सी वोटिंग कराए गाए अगर चैलेंज करने वाली बात है आप wallet paper लेके आये घालवाई है यहां पे vote हम देकें है के साथ कोई मातलब नहीं हुनता 9 voting नोग votes यहां त्युन्हकरी उनका घर घरकी है 9 वोटे मेरे घरकी है आप कैसे कह सकते हैं कि 4 वोटे डलिये वालेट पेपर से आप इलेक्शन कराओ दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा भी, कराई यह आप यहां पे आके, अधिकारी लोग सोय हुए है, सब कोई मिला हुआ है, बिलुगों यहां के समय है, अधिकारियों को तनफ़ा बीजेपी पे लिए, जिसका वो नमक कारें मूहिं घुठा करें, अरे इस से तुम नेवी जन्ता से यह अनुरोज है, कि टोटल बहिश्कार कर दे है, अलक्षन का अलक्षन का मतलब क्या रहेगा, अगर इसमें कारवाई नहीं होती है, आने वाले इलक्षन में हम पूरा बहिश्कार करेंगे, हम कोई बहर लिए कि थि प्रदान मंत्री जीजे और इस सरकार से यही तुम्हारा बश्च सातन है और ऐसा सातन है तो एते सातन को जनता जबाब देगी जनता ने तुम्हें चुना है तो जनता तुम्हें उतार के भी बैंक देगी जैसे कि आप देख रहे हैं कि सभी मत दाता हूं है अक्रोश है जो एकसा रिश्वासगात किया गया सरकार के दुवारा सभी रूस्ट है कि इतनी बड़ी मुहीम जो हमने छेड़ी थी उसका प्रिणाम हमें एधोके बाजी से दिया गया शोटी सी बात में अपने बुज़ग राजी声 को देखर बनाने के लिए तय가 ना कि ये दोखा ऐसाने के लिए हमारे सभी भाई को बसक्ता थायने हम इस पर और को दिकाने कि यह जन्च शक्ति किया चीज़ है इसथ sent is कि मीडिया भी जो सरकार है उसके साथ मिली हुई है अधिकारी भी उनके साथ मिले हुए है मैं जानता हूं इस वीडियो का शायद वो लोग हमें कुछ भी रेस्पोंस नहीं देंगे लेकिन हमारा कहने का हक है हम कहेंगे और हम एक एक अधिकारी से कहना चाहते हैं अगर आपक अधिकारी है कोई भी चाहे वो बीजीपी आदमी हो चाहे कोई अधिकारी हो हमारा साथ नहीं देगा क्योंकि सचका साथ को देता ही नहीं है अगर हमादों तो सामने आईए और जोबी भाई इस वीडियो को देख रहे हैं जाने से दाना शेयर करें ताकि सभी को पंते ले क यह आज की सरकार में आज की सरकार कितनी बेश्चा चारी हो चुकी है इतने दोगणी सरकार हो राया है एक टूके हर घर से 445 बोटे पड़ी है तराजू के निशान पर भाई विडेश अरत्यागी जी को लेकिन वह बोटे हमारी कहां गई उसका जवाब हमें चाहिए बस